भारतीय मौसम विज्ञान विभाग यानी इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट की तरफ से ANDAMAN NICOBAR ISLANDS के लिए SPECIAL BULLETIN जारी किया गया है, जिसमें 29 नवंबर से 2 दिसंबर 2021 तक के लिए वार्निंग है। 30 नवंबर को साउथ ANDAMAN सी में एक लो प्रेशर एरिया बनने जा रही है, जो आगे जाकर पश्चिम उत्तर पश्चिम की तरफ बढ़ेगी। इस वार्निंग में खास करके 1 दिसंबर को ऑरेंज वार्निंग जारी किया गया है, जिसमें heavy to very heavy rain और हवाएं 50 से 60 किलोमीटर तक चलने की संभावना है। मछुआरों को समुद्र में बिल्कुल न जाने की चेतावनी है। अगर यह लो प्रेशर एरिया आगे जाकर साइक्लोन का रूप लेगी, इस साइक्लोन का नाम Cyclone jawad होगा। तो आइए देखते हैं इस वक्त क्या हाल है और यह किस तरफ मूव कर सकती है। यह जो तस्वीर आप देख रहे हैं यह साउथ ANDAMAN यानी पोर्ट ब्लेयर का इलाका है। यह लिटिल ANDAMAN यानी हटबे है और यह निकोबार आइलैंड है। यहाँ पर आपको कहीं लो प्रेशर एरिया नज़र नहीं आता होगा, लेकिन यह देखिए यह Thailand है और Thailand के पूर्व की तरफ लो प्रेशर एरिया बना हुआ है। यह जो मैंने वीडियो ली है यह earth dot null school dot in का वे है, जो मौसम के बारे में प्रेडिक्शन देती है। और ये जो Thailand के पूर्व में अभी स्थित है यह Thailand को क्रॉस करके ANDAMAN की तरफ बढ़ने की संभावना है, जो 1 दिसंबर को हटबे और निकोबार के पास से गुजरेगी। जी हाँ, यह विंडी डॉट कॉम की तस्वीरें मैं आपको दिखा रहा हूँ और यह आगे चलकर साइक्लोन में परिवर्तित होने की संभावना है, जो आगे जाकर के ANDHRA PRADESH की तरफ यानी nellore और vijayawada की तरफ बढ़ती हुई नज़र आ रही है। यह जो है प्रेडिक्शन है और साइक्लोन जो है अपनी दिशाएं भी चेंज करती रहती है। मैं आगे भी आपको इसी तरह का अपडेट देता रहूँगा। बस आपसे इतना है कि आप सब अलर्ट रहे, सेफ रहे। मैं आगे का अपडेट देने की कोशिश करता रहूँगा। वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। जय हिंद।